नमस्कार बच्चों, मेरा नाम है राहुल और आप देख रहे हैं My CBSE Class. तो आपका entrepreneurship mindset worksheet E M C worksheet twenty आ चुकी है। तो आज देखते हैं कैसी E M C worksheet है। आपको बहुत ही आज सुनने वाला काम है, लिखने का बहुत कम है। देखिए कैसे करते हैं। सबसे पहले स्टूडेंट नेम, टीचर नेम, ये तो आप लिख लिख के आपको पता ही चल गया होगा। और वर्कशीट का टॉपिक क्या है? हेलो दोस्तों, दोस्तों आप E M C की वर्कशीट आपको पहले बच्चों कहती थी, पहले आपकी सहपाठी थी, अब आपकी दोस्त बन चुकी है। ठीक है, तो E M C वाले बच्चे जो मैम है वो अभी आपकी फ्रेंड बनना चाहती है, तो इस बात को समझिए और कूल डाउन होकर इस E M C worksheet को देखिए आप उन्होंने किस प्रकार से बना रखी है। और बहुत ही मस्त वर्कशीट है आज की E M C वाली। मैं हूं आपकी E M C बडी ओ, जो हर हफ्ते आपके लिए वर्कशीट डिजाइन करती है। अच्छा जी, इस बार मैंने सोचा कि अपना परिचय दे देती हूँ। बहुत अच्छा मैम है, दे ही दूं या सर हैं तो आप बताइएगा। जैसा कि आपने मैथ, साइंस, इंग्लिश आदि सब्जेक्ट्स के टीचर्स, ठीक है, होते हैं, वैसे ही समझ लीजिए मैं हूँ। जैसे आपके दोस्त होते हैं वैसे ही मैं हूँ, ठीक है। इसीलिए इन्होंने वर्कशीट सत्रह में आपको हिंट दे दिया था, प्रिय सहपाठी। समझ रहे हो? अगर E M C, जो भी मेरी E M C worksheet देख रहा हो वो सब कुछ समझ रहा होगा मैं क्या कहना चाहता हूँ। तो प्यारे बच्चों, पुराने बच्चों, धन्यवाद। हालांकि कोविड की वजह से, हालांकि कोविड नाइनटीन कोरोना वायरस की वजह से हम मिल नहीं पाए, ओ ओ, पर मैं हर हफ्ते आपकी भेजी हुई फीडबैक वर्कशीट पढ़ती हूँ। तो समझ लीजिए जो आपने पिछली वर्कशीट आपने एक फीडबैक वाली दी थी, उसी हिसाब से इन्होंने आपको बताना। जैसे आपको जो फीडबैक की आपकी वर्कशीट थी ना, तो जो मेरे पास है तो मेरे ख्याल से यही वाली होगी E M C, मेरे ख्याल से जो सत्रह ही वर्कशीट वो आपकी फीडबैक वाली थी। तो आपने एक अच्छा वर्कशीट दिया था फीडबैक, उसी के ऊपर इन्होंने रोज पढ़ती है और रोज पढ़ते हैं और आगे इसको बताते हैं और इम्प्रूवमेंट करते हैं। आपने कुछ समय पहले जो फीडबैक दिया था उससे मुझे समझ आया कि आपको बड़े सपने देखना और अपने डरों को समझने वाली वर्कशीट बहुत पसंद आई। बच्चों चीटिंग बिल्कुल भी नहीं, चीटिंग बिल्कुल भी नहीं। देखो इसमें ये लिखा था, इसमें से आपको पसंदीदा वर्कशीट कौन सी है, तो देखो मैंने बड़ा सोचना, ठीक है, बड़ा सोचना हमारी वाली बात है। पुराने बच्चे समझ रहे हो ना क्या कह रहा हूँ मैं, तो ठीक है, अच्छी बात है। और बाकी वर्कशीट मेरे पास मिक्स होगी नहीं तो मैं आपको वो वाला भी दिखा देता। तो मैं यह भी देख रही हूँ, ओ मैं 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 बिल्कुल यहाँ पे क्लियर हो जाता है कि आप में से कुछ लोग शायद खुलकर अपनी बात वर्कशीट में नहीं लिख रहे हैं। ये बात मैम बिल्कुल सही कह रही हैं, इसलिए आ, इसलिए इस बार मैंने सोचा वर्कशीट की बजाय क्यों ना कुछ बातें करें। चलो अब की बार ये वर्कशीट की जो मैम है हमसे बातें करने वाली हैं बच्चों, तो बहुत ही कम काम है। चलो अच्छा आगे है, मैं आपको E M C की कुछ खास बातें बताती हूँ, बताना चाहती हूँ। इसके लिए चलिए एक सिंपल सी एक्टिविटी करते हैं। नीचे दी हुई टेबल में से आ, में मैं आपको सिचुएशन दे रही हूँ। अब आप अपने कुछ दोस्तों की लिस्ट बनाइए और सोचिए कि क्या आप सब टेबल में दिए सभी काम के प्रति एक जैसा महसूस कर रहे हैं या नहीं। ठीक है, मतलब एक फिर भी आपकी एक्टिविटी आई है, बस आपको एक्टिविटी करना है, लिखना नहीं है। मैं अपना ही उदाहरण देती हूँ पहले, अच्छ, बहुत अच्छी बात है, मैं अपना उदाहरण दे रही हूँ। मुझे स्टेज और समूह में बोलने में थोड़ी घबराहट होती थी। ये बात बिल्कुल मेरे साथ भी थी। ठीक है, मुझे भी स्टेज पे बोलने में घबराहट होती थी। मेरे ख्याल से ज़्यादातर बच्चों को ऐसे ही होता होगा। मैं आजकल इन दिनों में काफ़ी प्रैक्टिस कर रही हूँ ताकि आगे जाके दिक्कत ना हो, पर मैं बच्चों को बड़े मज़े से पढ़ा लेती हूँ। अरे वाह, ये तो यार मेरी है, same to same feeling like me. मुझे लग रहा है जैसे ये वर्कशीट पहले बना रखी हो, कोई बात नहीं। आ, पर मैं बच्चों को बड़े मज़े से पढ़ा लेती हूँ, <clears throat> लेता हूँ, मुझे यहाँ लिखना चाहिए था ना। और नई चीज़ करना मुझे बहुत ही एक्साइटिंग होता है। मैंने हर बार आ, काम से जुड़े अपने इमोशंस को नीचे दी गई टेबल में दर्शाया है। कुछ आपका जो ई एम सी की वर्कशीट आपका अच्छा है, आपकी बार तीन पेज में आई है, आपकी एक पेज है और आपकी दो पेज है और आपकी ये तीन पेज है। ठीक है, तीन पेज है। तो यहाँ पे जो आपका एक पेज है, यहाँ पे इस तरह आ, आपके और आपके दोस्त को के भी इमोशंस इस प्रकार प्रक्रियाओं में अलग अलग होंगे। आप अपने और दोस्तों के लिए एक एक यह सोचिए और इसे इस टेबल में दर्शाइए। देखो किस प्रकार से है यहाँ पे एक्टिविटी, मस्त एक्टिविटी है आपकी बार की। जो ये पेज नंबर एक खत्म हो गया, पेज नंबर दो शुरू हो रहा है आपका। ठीक है, तो बस ये ना अगर पेज नंबर भी लिख देते ना तो E M C worksheet perfect है बिल्कुल भी। ई एम सी बडी, पहले मैम ने अपने वाला लिख दिया है। ठीक है, बड़ी मैम अपना नाम लिख देते, क्या दिक्कत था। स्टेज पर बोलना, ओ ओ मैम को बहुत मतलब दिक्कत है, इन्होंने पहले बताया था। समूह में अपने साथियों के साथ कोई गतिविधि करना, अच्छा इन्हें तो भी दिक्कत आ रही है। और अपने से छोटे बच्चों को ट्यूशन पढ़ाना, अरे वाह मस्त है। ठीक है, इस प्रकार इन्होंने इमोजी एक बार बना रखी, इसी प्रकार से आपको भी बनाना है। अगर मैं अपना नाम लिख दूं R A H U L, stage पर बोलना, अरे भाई साहब मुझे भी थोड़ा सा ना डर सा लग जाता है। और वैसे आपको कोई दिक्कत हो तो फ़ोन उठा लेना, फ़ोन में बहुत सारे आपको इमोजी तो मिले ही जाएंगे। ठीक है, ये रहे आपकी इमोजी। ठीक है, जो भी आपको अच्छा लगे इस प्रकार से इमोजी उसमें भर दीजिएगा। ठीक है, स्टेज पर बोलने वाला ऐसी प्रक्रिया है। ठीक है, कई बार तो आप अगर आपको और कुछ बनाना है तो आप इस प्रकार से बना सकते हैं। एक और इमोजी इसमें ऐसे ऐसे करके, ऐसे ऐसे करके, ऐसे ऐसे करके था। ठीक है, आप कई प्रकार बना सकते हैं। आप आप अपना नाम और अपने फ्रेंड का नाम लिखना है और यहाँ पे इमोजी बनानी है, बस एक्टिविटी करना है। समूह में अपने साथियों के साथ कोई गतिविधि करना। अब कोई गतिविधि करने में यार मेरे फ्रेंड के साथ गतिविधि करने में बहुत ही मुझे तो मजा आता है। ठीक है, तो मैं ऐसे कर दूंगा। आप हंसी वाला, आपके अपने अपने अलग अलग हो सकते हैं। ठीक है, किसी का हो सकता है ये ऐसे ऐसे वाला हो, ठीक है, उसका दोस्त खड़ूस हो, तो आप अपने हिसाब से बनिएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब अपना आ, अपने से छोटे बच्चों को ट्यूशन पढ़ाना, अरे भाई साहब ये तो एकदम मस्त वाली बात है, एकदम मस्त इमोजी बनाऊंगा मैं यहाँ पे ऐसे करके, ये ऐसे करके, ठीक है, दांत भी निकाल दूंगा इसमें से। ठीक है, तो अरे ये कुछ ज़्यादा ही वैसे बन गया यार, नहीं तो यहाँ पे हंसने वाला है, या हंसने वाला किस प्रकार से बनाएंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको अलग अलग इमोजी बनाने हैं आपके, कुछ बिल्कुल नया करके देखना जो पहले ना किया हो। अब ये पढ़ के देखने में बिल्कुल, तो इसमें आपको ठीक है इस प्रकार से बना सकते हैं। आपको अलग अलग प्रकार के इमोजी यहाँ पे बनाने हैं, समझ रहे हो। यहाँ पे इन्होंने अपना दे रखा है, या मेरा तो ड्राइंग काफ़ी अच्छी है, देख ही रहे हो आप लोग। यहाँ पे अपना किसी और फ्रेंड का नाम यहाँ पे करके आपको फिलअप करना है इस प्रकार से, ठीक है। ज़्यादा मुश्किल नहीं है, आपको ये एक्टिविटी करनी है। अगला है है ना हम सब अलग अलग, बिल्कुल हम सब अलग अलग हैं, लेकिन मेरा और मैम का तो लगभग सेम मिल रहा है यार। चलो ई एम सी की, मुझे कई बार डर लगता है कि डी ओ ई वाले मेरे घर ना आ जाए। <laughs> है ना हम सबसे अलग। ई एम सी की इस बात को ध्यान में रखकर बनाया गया है कि हर विद्यार्थी एक दूसरे से अलग है, बहुत अच्छी बात है। इसलिए हर गतिविधि करने में आ, उनके अनुभव में अनुभव भी एक दूसरे से अलग होते हैं। बिल्कुल ई एम सी एक ऐसा विषय है जिसमें कोई सही या गलत जवाब नहीं है। बिल्कुल मैंने बच्चों में आपको शुरू से बता रहा था ये माइंड डेवलप करने के लिए है, आप डिट्टो टीप के लिखे नहीं, आपको अपने हिसाब से लिखना होगा। और मैम भी यहाँ पे यही बता रही हैं कि आपको कोई जवाब इसमें सही गलत नहीं होता, क्योंकि आपके अनुभव और माइंड के हिसाब से होता है, और कोई एग्जाम भी नहीं है। आपको गतिविधि करके कैसा लगता है वही सही होता है। आपका अपना व्यक्तित्व अनुभव, व्यक्तिगत अनुभव, यह ई एम सी की पहली खास बात है कि आपको अनुभव करके कैसा लगा। तो ठीक है, ये आपको व्यक्तिगत अनुभव कराने के लिए कराया जाता है। बहुत अच्छी ई एम सी वर्कशीट और ऐसा ही होना चाहिए। चलिए दूसरी खास बात बताने के लिए मैं आपको फिर से अपना अपना ही एक किस्सा सुनाती हूँ। चलो ठीक है, और my C B S E class के तो किस्से कई बार सुन लिए होंगे, आज मैडम के किस्से सुन लेते हैं। ठीक, पिछले साल मुझे तीन दिन के लिए लीडर लीडरशिप वर्कशॉप में जाने का मौका मिला। इसमें खास बात यह थी कि सभी पार्टिसिपेंट्स को ज़्यादातर समय छोटे समूह में काम करना था और शाम को अपने अनुभव के बारे में सोचना था। मतलब क्या, शाम को इन्होंने पूरी एक्टिविटी करने के बाद शाम को इवनिंग में सोचा। पहला, साथ में काम करके हमें कैसा महसूस हुआ, क्या हम एक दूसरे को ध्यान से सुन रहे थे, क्या हम सब अपनी बात स्पष्ट रूप से कह पा रहे थे, क्या हम एक दूसरे की मदद कर रहे थे आदि। ठीक है, इन्होंने रात में सोचा। वैसे ही आपको कोई एक्टिविटी करके इस प्रकार से आपको सोचना है। हम सब पहली बार एक दूसरे से मिल रहे थे, इसलिए शुरू में समूह में काम करना थोड़ा असहज लग रहा था। सीधी सी बात है, कहीं नया नया समूह होगा तो आपको थोड़ा सा असहज महसूस होगा ही। मुझे तो और ज़्यादा नर्वस लग रहा था क्योंकि यार बच्चों बगल में ना वो घर टूट रहा है ना, तो आवाज़ अगर बैकग्राउंड में थोड़ी सी अगर आ रही होगी तो उसे मैनेज कर लीजिएगा, क्योंकि जो घर है दो तीन दिन लगेंगे इसे तोड़ने में। ठीक है, तो नर्वस लग रहा था क्योंकि किसी नए माहौल में खुलकर बात करने में थोड़ा समय लगता है। सीधी सी बात है, नए माहौल में जाओगे बात करने में थोड़ा सा असहज महसूस होता ही है, लेकिन लगातार समूह में काम करने और उस दौरान अपनी फीलिंग्स पर ध्यान देने और ध्यान देने और उसके बारे में और लोगों से बात करने में मेरा कॉन्फिडेंस बढ़ा। जैसा कि आप देख रहे हो, मेरे जो शुरू की वीडियो, अगर यूट्यूब वीडियो देखा तो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस कम था, लेकिन आप लोगों से बात करते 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 कॉन्फिडेंस काफी बढ़ चुका है, जैसा कि मैम का भी बढ़ चुका है। मेरे को लग रहा है E M C worksheet मैंने ही लिखी है। आप लोगों को कैसा लग रहा है डिस्क्रिप्शन में बताइए, डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है। तीन दिनों तीन दिनों के तीन दिनों के अंत में हम सभी आ, की आपस में काम करने की क्षमता काफ़ी इंप्रूव हुई थी, मान लीजिए, ठीक है। ये पेज नंबर दो आपका खत्म हो गया, ठीक है। पेज नंबर तीन पे आ गए, चलो अच्छी बात है, ये एमसी पेज नंबर तीन पे आ गए, नहीं तो चार चार दे रहे तो बढ़ा ही दिया था। अगर मैं कह, कह देती कि मुझे तो काम में समूह में काम करने में बिल्कुल डर नहीं लगता, तो क्या मैं समूह में काम करने की अपनी क्षमता को बढ़ा पाती, जो आजकल बहुत ज़रूरी है? बिल्कुल नहीं बढ़ा पाती। आ, तो मेरा अनुभव कैसा होता उसे दिखाया गया, नीचे में दिखाई गई है। तो मैडम का यहाँ पे नाम है ई एम सी बड़ी, ठीक है, नाम कोई बात नहीं, आप अपना नाम लिखिएगा यहाँ पे, ठीक है। अगर इस प्रकार से बनाना, और यहाँ पे आपको दो तीन अनुभव जिस प्रकार से मैम के हैं उसी प्रकार से आपको भी अपने देने हैं। पहला है मेरा अनुभव समूह में काम करना, फिर दूसरा है रिफ्लेक्शन, मुझे नर्वस लग रहा था और आ, मेरी बात भी स्पष्ट नहीं थी। और कहने का मतलब कोई का नया काम करने के बाद भी आपको कैसा महसूस हो रहा था उस प्रकार से आपको भी इस प्रकार से बना लेना है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। या आपको ये बार जो ई एम सी ये वर्कशीट है बच्चों आपके पूरे डिपेंडेंट है। इसमें ई एम सी पहली वर्कशीट कह दिया ना कि आपकी कोई भी करे उसका आपका गलत और आ, सही आंसर कोई मतलब नहीं होता, ये आपके माइंड के, के हिसाब से है। निरंतर प्रैक्टिस रिफ्लेक्शन से मिल रहे फीडबैक के आधार पर समूह में काम करने का अभ्यास करना। चौथा है मेरे अंदर बदलाव, समूह में ज़्यादा कॉन्फिडेंट समूह समूह करना और स्पष्ट रूप से बात करना, धीरे धीरे स्पष्ट रूप से बात करने आई जाती है। बच्चे जो शुरू शुरू में आप लोगों को घबराहट में घबराहट नहीं होना चाहिए। जैसे कि आप मैडम अभी बता रही हैं यहाँ पे कि उनको शुरू में ऐसा अनुभव होता है, धीरे धीरे अच्छा होता है, इंप्रूव होता है, और आप लोगों का भी ऐसे इंप्रूव होता ही चाहिए और रहना ही होगा। चलो आगे बढ़ते हैं। क्या आपने भी इस प्रकार के अनुभव किया है और उस प्रकार रिफ्लेक्शन करके कुछ सीखा है, मतलब किसी को देख के कुछ सीखा है क्या, मतलब आपके अनुभव के हिसाब से इस प्रकार से सीखना चाहिए? और हाँ बच्चों, ऐसा ही होता है, अनुभव के हिसाब से ही सीखा जाता है। आप भी इस तरह के चित्र में उसे लिख कर आ, मेरे साथ शेयर कर सकते हैं, ठीक है। मतलब बनाना जरूरी नहीं है, लेकिन फिर भी आप यार बना देना, क्योंकि ई एम सी दो तीन चार लगातार बनाते हुए आ रहे हो तो ई एम सी यार बीस की एक पेज तो लिख ही लेना और इस प्रकार से आप बना देना, आप अपना अनुभव लिख के, ठीक है। हाँ, शेयर की कर सकते हैं। अपने अनुभव और उस पर रिफ्लेक्शन से सीखा है सीखना है ई एम सी की दूसरी खास बात है, मतलब उसके रिफ्लेक्शन से सीखना अच्छी बात है। और सीधी सी बात है अनुभव से सीखना, ठीक है। कोई गलती कर रहे हैं उसे कुछ सीख लिया, कोई और कर रहा है उसको देख के सीखा, नहीं ऐसे नहीं ऐसे करना है, ठीक। इसलिए आप बिना सही गलत की परवाह किए, बिल्कुल सही बात किए हैं, बिना सही गलत की परवाह किए मजे में गतिविधि कीजिए और उस अनुभव से जुड़े अपनी फीलिंग्स और विचारों को वर्कशीट में लिखिए। यूट्यूब में जवाब क्या है आ, इसके कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यूट्यूब में जवाब क्या है इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता आ, क्योंकि वो किसी और का जवाब है। ये बच्चों हमारे लिए कहा जा रहा है, ओके। तो साफ सीधी बात है, यहाँ तो यकीन हो जाता है। यहाँ से दोबारा पढ़ लेते हैं। उम्मीद करती हूँ, जैसा कि मैं कहता हूँ हर बार उम्मीद करता हूँ बच्चों, उम्मीद करता हूँ, तो, तो मैडम भी उम्मीद करती है यार ई एम सी वाले कहीं घर ना पहुँच जाए मेरे, एक दिन डर लग रहा है यार। ई एम सी को यहाँ से यूट्यूब में जवाब क्या है इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि वो किसी और का जवाब है। और मैंने आपको हर बार कहा है कि जो मैं जवाब देता हूँ वो मेरा अपना अनुभव है, बच्चों आपको अपने अनुभव के हिसाब से लिखना होगा। मैं उम्मीद करता हूँ और मैडम उम्मीद करती हैं इस चिट्ठी को आपको ई एम सी को आ, समझने में मदद मिलेगा। इस जो मैं लाइन अंडरलाइन कर रहा हूँ ना लाल लाल, जो पुराने बच्चे मेरे ओल्ड स्टूडेंट होंगे ना वो इस चीज़ को समझ जाएंगे मैं क्यों इस पर इतना फोकस कर रहा हूँ, ठीक है। इस हफ्ते आप भी मुझे चिट्ठी लिखिए और ई एम सी को लेकर अपने सवाल और अनुभव मेरे साथ शेयर कीजिए। तो इस ई एम सी के वर्कशीट को ध्यान में, बात को ध्यान में रखते हुए मैं इसमें कोई भी एक्टिविटी नहीं है, यहाँ पे आपको अब की बार अपना माइंड चलाना है। देखिए किस प्रकार चलाते हैं। एक पेज का बस आपको फिर भी हिंट देता हूँ अपने अपने बारे में कुछ ऐसे ऐसे करके लिखना, कोई नए काम को करने में आपको कैसा अनुभव हुआ, रिफ्लेक्शन के बारे में थोड़ा इसे बार बार पढ़िएगा, आपको समझ में आ जाएगा। तो my C B S E class के इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। और लास्ट में ये ई एम सी बड़ी, ठीक है, इन्होंने हंसता हुआ चेहरा बना रखा है, इसी प्रकार से आप भी बना सकते हैं। <laughs> अभी पता है ई एम सी छोड़ के जाने का मन नहीं कर रहा, ये लाइन पढ़ के तो पता मेरे को बहुत हंसी आ रही है, अब डर भी लग रहा है, ठीक है। आप कमेंट, आपके कमेंट का इंतजार रहेगा बच्चों। My C B S E class इस वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।